क्या चाहते हैं नव्जू सिंग सिद्धू कॉंग्रेस की पंजाब एकाई के प्रमोख नव्जू सिंग सिद्धू ने पार्टी अध्यक सुनिया गांधी को लिखे अपने पत्र में कुछ मुद्धे उठाकर और उनका ध्यान आकरशित किया है और कहा है कि राजसरकार को इन 2022 के विनासभा चुनाओ के लिए कॉंग्रेस के घुष्णा पत्र का हिस्सा बनाने के वास्ते तेरा सूची सूत्री जो एक एजंडा है वो पंजाब मॉडल की हिमायत की है कॉंग्रेस की पंजाब इकाई के प्रमुख पत्र सिफा देने के कुछ दिनों बाद अव्जोसिन सिद्धु ने 15 अक्टूबर को कहा कि उनकी चिंताओं का समाधान हो गया है और पार्टी के ने कहा है कि वह प्रदेश इकाई प्रमुख बने रहेंगे सिद्धु के कॉंग्रेस की वर्ष नेता राहूल गांधी से मुलाकात करने के बाद ये समाधान निकला था इस बीच रिवार्ट शाम पंजाब के मुख्यमंती चरण जिसिंग चरणी ने सिद्धु के साथ बैठक की इस मौके पर सिद्धु के करीबी मारे जाने वाले मंत सिद्धु द्वारा सुनिया गांधी को लिखे अपने पत्र में ट्विटर को सारवजी ने करने के कुछ घंट बाद ये बैठक हुई थी चौक उतादे के नवजयों सिंग्सिदु ने तेरा सुत्रिय एजंटे के साथ एक पत्र रखा है जुनिया गांधी के सामने उन्हेंने मांग किये कि इन एजंटों पे हमें काम करना होगा तफि आगामे चुनाव में कुछ अच्छे परिणाम जो है वो पंजाब में देख से बात कर लीजेए आप परिवहन की बात कर लीजेए आप चाहे हैं कई मुद्धे हैं क्योंकि हर राजी के विकास के लिए हिंए मुद्धे होते हैं कुछ और अहुई अहम बद्धों पर कहें ने कहीं अब नवजयों सिंग्सिदु कारे कि सरकार ज्यादा अपना ध्यान करें और उसके चरह ज्यादा काम करें क्योंकि मनाने की कोशिश कि अगर बात की जाए क्योंकि नव्जों सिंग से दू मान तो गए लेकिन उन्हें का था कि मैं अपने पंजाब की लड़ाई लड़ता रहूंगा और जो अधिकार मेरे पंजाब के बनते हैं उन अधिकारों की कि लड़ाई में हमेशा से लड़ता आया हूं लड़ूंगा चाहा है अकेले लड़ना पड़ जाए यह बाते कहीं न कहीं इस बात को क्लियर करी थी लोगों को कि कुछ कुछ मुद्ध्य ऐसे हैं जिन पर शाद काम नहीं हो पा रहा है और उन कामों को लेकरके सवाल खड़ होते हैं कॉंग्रेस से हैं उम्मेज सिंग जी भी वैसा जुड़ चुके भरते अंदा पार्टी से सबसे पहले सीके ठाकुर जी के पास जाओंगी ठाकुर जी तेरा सूत्रे एजंडा सुनिया गांजी जी के सामने रखा गया है क्या विचार विमर्ष होगा विचार तो पार्टी फारूम में है और राजी हित में जो काम होगा वो तो करना ही चाहिए सिद्धू जी ने लिखा है द्धू जी से या तो उस चीज़ को फॉलू नहीं कर पाया होगे वो जो कहा था कि पार्टी के अंदर अपने प्लेटफॉर्म पे रखना है इंटरनल बाहर फ्लेश नहीं करना है वो समझ में नहीं आया है और फ्लेश कर दिये यह हुए लेकिन पार्टी का डिमान जो राजी हित में जो काम है वो तो लिखना ही चाहिए यह काम है वो मुकमंत्री जी को दिया होंगे अन्ने राश्टे अधर जी को दिया होंगे तो यह इस से तो फाइदा ही होगा लेकिन इस पत्र के बाद अभी भी लग रहा है कि नाराज है वेरफ जो सिंग से दो क्योंकि उन्हें ने का था कि मेरी मांगों पर विचार खनने के बात की गई थी मेरे मांगे मानेंगे ये लोग ये ने क्या होता ने जब चिट्टी हम लिखते हैं कहीं किसी मालिय मुकमंत्री को लिखा है तो लोग राष्टपती जी और प्रदान मंत्री जी को फॉरवर्ड करते हैं उसी दह से पार्टी के अंदर की बात है तो उन्हेंने मानने सुनिया गांधी जी चुके राष्टी दक्ष्य हमारे और कांग्रेश से हमारे मुकमंत्री जी बिलों करते हैं चन्नी साहब तो उनको लगा होगा यहां देंगे तो प्रेशर रहेगा कि इनका काम वो करें ऐसा नहीं है कि कोई दुर्भावना बर्ष्या कुछ ऐसा नहीं है वो एक सोची समझी राज हित में काम क तरीका है पिद्य को भी दिखना चाहिए कि इन्होंने क्या किया पॉबिक हित में वो किये राज हित में किये तुकि पंजाब में जो कमी इसक्राइज बात है इसक्रेश से नहीं दिये अम्मर सिंग जञे क्या कहेंगे? तेरा सुत्री एजन्डे सुनिय गांजी के साम में रखे गए हैं जाकर के और इस तरह से बयान देना कि मैं इनको बर्बाद कर दूँगा उनको बयान देना कि मैं जो है उन्होंने कहा यहाँ तक कि तो जी को प्रदेश अद्देश को ये तो पाकिस्तान से मिले हैं वो ठीक है उन लोगों का मिलाब पाकिस्तान से है यह आपस में हिस्ट करते रहते हैं और देश भी जानता है यह चीज़ें है तो वह अपना पता है ठीक है इससे अगर इंको फाइदा मिल ला है तो मुबारत को अच्छी बात है इससे पहले भी जो तेरा सुत्री एजेंडी के हम बात कर रहे हैं इससे पहले भी कई बार कई ए क्या लगता आपको क्या आगामे समय में चनाव होने वाले हैं कम समय में यह तेरा मांगे पूरी हो या नहीं हो वह अलग बात है वह समय बताएगा और उनकी राश्टी अज्यक्श बताएंगे अधिक्शा जी तो अर्वें लेकिन इतना जरूर है कि वह तेरा करम कर दिये लोगों ने आपस में लड़के जनता आज इतना त्रस्त है कि यह लोग आज साल दो साल से किवल काम जनता का काम करने के लिए जनता सरकार बनाई की इनको काम करने के लिए जनता के भले में दिसीजन लेने के लिए जनता के फेवर में दिसीजन लेने के लिए लेकिन इन ल त्रच्छित नहीं है तो यह आपस में लोग पोल खोलो अभियान लगाए हैं यह चीज है यह जनता के सामने हम लोगों को किसी विपक्ष को बताने की जरूता कि विपक्ष कहता हम आज कहते तो साइद यह कहते कि यह लोग बदले की भावना या गलत या गलत बदनाम कर रहे हैं लोग खुद कर रहे हैं जिससे आज पूरी पणजाब की जंता चार महेने तीन महेने चुनाव रहे गया है पूरी जंता त्रस्ट हो गई है और ऑग चुकी है आज चुनाव हो जाए जंता एक दम साफ करके इनको बाहर कर देगी है बीत साल फिर आने वाले नहीं वह उनकी हालत यह हो गई है पार्टी की तो यह कुछ भी अनाफ अनाफ अपना कार्श कर रहा है बयान दे रहे हैं आपस में लड़ रहे हैं उसमें हम लोगों का कोई लेना देना नहीं है अपने आप जनता इनको तबग सिखाए कि क्या कर सकते हैं जिए अब जाओंगे पूल खुल अभियान चल रहा है पंजाब के अंदर कौन किसके पूल खुल रहा है क्योंकि कई आरोब लग चुके है पूल खुल के इस पर तो यह तो सजग कर रहे हैं माननीय मुकमंत्री जी को लिख करके दे रहे हैं कि जो खनन माफिया है जो वहाँ पर कमी है हॉस्पिटल या किसी वी तरह का जहां कुछ कमी है कि उस कमी को दूर करने के लिए हो सकता है कि जो पिछले मानने मुकमंत्री जी रहे कैप्टन साहब कैप्टन साहब से काम पूरा नहीं हुआ तो चन्नी साहब पूरा करें उसको जो अधूरे काम है जल्द हाज़र होएं क्योंकि देखे बुद्धा कई है आरोप कई है जवाब लोगी ब्रेक लिरुकरी जल्द हाजर होते हूं प्रत्य आरोप अपने ही दलों के हैं और गंभीर आरोप है यह मैं कह रहा था कि भाई उमेश जी ने जो कहा पाकिस्तानी एजेट वगरे वगरे की बात चुकर रहे हैं तो सिद्धु जी का मितरता है इमरान खान जी के साथ आपको याद होगा कि एकाएक नरेंदर मुदी जी प्रधान मंत्री जी माननीय है हमारे वो पाकिस्तान में अपना प्लैन लेंड करव उन्होंने क्रिकेट के माईदान से आज दीए पूरे जितने भी कंट्रीज है सब में आपस में जूटता है ठीक है भारत पाकिस्तान का अपना बॉर्डर का मामला लडाई होते रहती है लेकिन ना जात होती है ना धर्म होता है ना दुश्मनी होती है लेकि जब आप किसी प्रदेश के प्रधान मंतरी हो और आप किसी राज्य के प्रदेश हद्यश के तर पर विराजबान हो तो फिर दारा देखना पड़ता है राजनीतिक पहलो पर अलग माईने होता है और खेल लिती अलग है जी जी राट वो शिद्धु जी का अपना उदारबाद चेहरा है उसको आप आतंक बाद में नहीं ले सकते हैं वो उदार हिरदय के बैक्ती है गांधी जी जब भारत पाकिस्तान का बटवारा हुआ था तो उन्होंने कहा था कि पाकिस्तान भी हमारा भाई है आप उनको कुछ देना चाहिए उनको भी सभाविक है जब भाई-भाई का बट अचार है ऐसी बात नहीं है वो चाहते हैं कि एक मानवता के आधार पर जाने तो फिर देखेंगे ऐसा भी है तो यह उमेज भाई का गलत है इस्टेट्मेंट लेकिन शिदू जी जो कर रहे हैं इतनी उदारवादी सोच से कि ठाकुर जी कि अपने मुख्यमंत्री पर सरकार आई थी सीदा उठा करके जीरो मार्क कर दिया हंडेड में से इतना लंबा कारेकाल और कुछ नहीं किया का आरोप पंजाब ने तो आपको मौका इसलिए दिया था क्योंकि वो चाहरी थी कि यहां से जो नशा है उसे समाप्त किया जाए यहां की वाउं को बचा जा सक कि नहीं ने वो तो कैप्टन अर्मेंदर सीग ने तो काफी परियास किया उनका उनकी भूमिकार रही अब चुक्छ चुक्छ यह चाहते हैं कि पूरी जड़ से सब कुछ समाप्त हो जाए तो जड़ से समाप्त करना पड़ेगा और माफिया तंतर का जड़ कहां तक है जो अब काम किया घॉतार वह एक ही दल के नेता है ऐसा थोड़ा कि बारती अंदर पार्टी वाले कि पूरा जड़ से अब तक खतम नहीं होगा अब नहीं कि अपना होगा लेकिन केंद्रिय नेत्रित को ऐसा लगा कि निसी दूजी अभी मुकमंत्री के लाइक नहीं हो सकते हैं तो हो सकता उनको नहीं बनाया चन्नी साहब को बनाया ये परदे सधिर्ष हैं देख रहे हैं लेकिन अभी उनका जो ये बयान आता है या तेरे अफसुत्री मांग लिखे हैं तो वो चुकि मुकमंत्री को कंसस कर रहे हैं गाने वाले समय में जो चुना है उसके पहले आप इन बुद्वों पर सुधार कर लीजिए और ये एक कापी उन्होंने सोनिया गांडी को फॉर्वड किया ऐसी बाते हैं हो सकती है लेकिन ऐसा नहीं कि सिदू जी कोई गलत काम तर रहे हैं ठीक है मैं जी के बाद जाओंगे जी आप क्या कहें या बाद आतपक वेक्ति हैं अब जो सुदू कह दिया कह दिया क्योंकि जी कापिया जी पहला चीज मैं बता दूँ ठीके ठाकुर जी को मैं बहुत अच्छा मानता हूं लेकर उन्होंने अभी मुझे कहा मेरा नाम लेकि इन्होंने कहा उमेज सिंग ने कहा उनके लिए मैंने नहीं इनके मुकमंत्री ने कहा इनके पंजाब के मुकमंत्री वो जो है आतंगवादी हो सकते हैं और इनसे पाकिस्तान से मिले हुए हैं देश को खतरा है ये मैं नहीं कहा है मैं उनकी मुकमंत्री की बात कहा हूँ आज जिस तरह से हालाती है जनता इनको लड़ने और आपस में फोल खोलो अभियान करने के लिए नहीं सब्सक्ता की चाव हैं जूड का पुलिंदा इसलिए पब्लिक धीरे धीरे सारे पुलिटिक्सियन बलकि हम अपना भी अपने को भी तोड़ रहा हूं सभी की उपर आभी स्वास होता जा रहा है जनता का कि राजनीतिक कहते कुछ है करते कुछ नहीं है तो ये बहुत बड़ी विडबना है कि है दो महीना तीन महीन धहीं महीने में आचार संटा लग जाये गा आज ये बीस ले लिश्क पुलिंदा देने का ये पबलिक केवल घुमराह करनी के बात नहीं है तो क्या है इस से पहले से आज कांग्रेश नहीं आएं से रही न जब पहले कहए हैं इनको सुरू से गद्ध के उपर चलता है कि करोना महामारी हाथ से आता है हाथ की गंदगी से आता है और हाथ को साफ करना है कमल से नहीं होता इसी तरह से आज पूरा पंजाब सहिच पूरा देश अच्छी तरह से हाथ को साफ करने पे लग गया है इनको सफाया कर रहा है इसी नहीं क्योंकि ये लोग केवल काम पे नहीं दिखावा पे विस्वास करते हैं जलत बयान बाजी पे विस्वास करते हैं इसलिए ये जनता को पसंद नहीं है जनता को बच्चा बच्चा जान रहा है तो अब लिश्ट बता रहा है कि यह आज दो साल तीन साल से कांग्रेशन में हो तब भी बता देना चाहिए था बिल्कुल वाजब है कि अब कुछ सब्सक्राइब आचा सहीता लगने वाली है कुछ रहे कर पाएंगे तब तो आप लेकिन अभी तेरा सुत्री तेरा सुत्रे सामने रख रहे कि नहीं अजिंडर पर काम होना चाहिए जंता को बता रहे हैं कि यह तेरा अजिंडर है जिन में आगामी समय में हम काम करेंगे या फिर इन कम समय में इस कार को पूरा कर ले जा जो कैप्टन सहाब कह गए है सिद्धू जी को दिखे उन्टा एक इंटर्नल मामला होता है जब हमारे देश को कोई खत्रा है सिद्धू से तो सिद्धू जी का खत्रा हमारे हां CID है CBI है इंटर्नल बहुत सारे security agencies हैं जो सब पर नजर लगती है ऐसा नहीं है वो कैप्टन सहा आपस में चुकि इन लोग का अपना बनता नहीं था और वो इस्तिफा भी दिये इसी मुद्धे पर तो यह कुछ कह गया है हो जाएवाई लेकिन ऐसा नहीं कि सिद्धू जी गलत आदमी है सिद्धू जी अच्छे आदमी है सिद्धू जी चुकि अभी मुकमंत्री जी चन जब जब फास्ट काम करेंगे किसी चुकर आप जब आप देखते हैं कोट में कि फास्ट कोट बनता है तो उसी दंग से वो भी बनाएंगे उस मुद्धे पर काम करेंगे काम चल रहा है लेखंड करना है उसमाफिया या जो भी वो आरोप लगाये उसको बिचाल देखें कि क्या है सिद्धू जी को नजर आया होगा या सरकार भी देख रही होगी तो उससे सरकार हो करेंगे और काम करके अचारसेंगीता से पहले हुँ समाफिक त्रेंगे उस और उनके मैं तो पंजाब के लोगों से मिला हूँ, देखा हूँ, गया हूँ, हाल में ही जल्दी में, मैं अभी एक हथे पहले ही पंजाब के काफी बड़ी टीम आई थी, मेरी अभी मानियरक्षा मंत्री राजनाथ पिंग जिसे कानून मंत्री मिश्टर बगेल साब से, मैं क पंजाब के देखा हूँ, लेकिन एक पार पिर दोखा हुआ था, लेकिन यए अनकिम दोखा है, अब इसके बाद 20 साल-20 साल पंजाब की जनता, इनके जहांसे में आने वाली नहीं है, इस टाइब के सब्द पंजाब के लोगों का है, पंजाबियों का है, जो लोग इस तरह का बयान दे रहा है, इस तरह की बाते कर रहे हैं, जनरल, पॉल्टिक्सियन नहीं है, वचारे किसान हैं, काम करने वाले हैं, बिजनिसमेन हैं, द दीजसा कर दूथा आप लोग के रहें हैं ठीक है कोई आप के रहे हैं। कि वुल वी भी महनत कर रहे हैं। लेकिन कौन महनत कर रहा है क HOW कि साल हैं वो किसान नहीं है। किसान क साबैंस का सारा देश देख़ो ​​क पूरी दुनिया देख रही है यह किसान नहीं है यह लोग तो आज एक्दम आतंग बादी जैसे काम कर रहे हैं यह लोग तो यह लोग तो सौदे बाजी करके अपना अपना जो है चुनाओ के लिए प्रचार कर रहे हैं कि बाकी कर कुछ नहीं पा रहे हैं यह तो कि कहतम कर दिया है इन्होंने किसान के नाम पे ख़बर कर sih हमारे किसान भाई थी ले मुड़ीं को पर यह नाकिन ने को तक तयार दि नहीं दो कर रहे हैं यह लोग तो निया भर के कुपर्म कर रहे हैं नहीं नहीं ओकट आया हैं है क्या चीज़ आप लोगों ने नहीं दिखाया पूरे देस को आज पूरा देस इन लोगों को इस निगास देख रहा है वह आप असलियत देखिये गाउँ में जाके आज गाउँ के किसान जो है पूरी तरह से अपने कामों में लगा है साल भर से यह लोग किस तरह से द्रामे तर्क्रीमएं पढ़ा हम तो 30 आतर पर गए मेडम हम जो था भाट भूला को पनले दी पिछ दो दो मैं डीदि डाइव तो लेकी दिया और वो तो हम कहते हैं कि पूरा देश हमारा हो लेकिन पूरा देश तो भारा नहीं होसकता ना कहीं नगे तो लेकिन जनता ने कितना बड़ा जो है सपोर्ट किया हम को तीन सीटों से उठा करके और और लगा रहा है कि पंजाब में आपकी सिटी बेतर आएगी क्योंकि लोग कॉंगर से अक चुके हैं ठक चुके हैं कि कहता हूं कि मेरी सरकार बनेगी नहीं लेकिन फोचनता के उसनता क्या करेंगे और बहुत सोच बुच के आज कल देष्की संचा बहुत जाघरू के आपस को बनाये हैं लाप दुवारा से रिपीट किया और और घ्नदा बहुत बनाए चाहती है यह जन्ठा ख़एं different MARK T करते रहें और चुनाव के बीच में जब चुनाव आ जाए तो बोले कि ये लिश्ट लेलो काम कर दो किसे रहे हैं तो आज मैं कह रहा हूं कि उमेज भाई ने जो किसान वही असली हैं जो वहां बैठे हुए हैं और किसान आप ये इनके किसान क्या परमूला है कि जो मजदू किसान वहां काम कर दो किसान मानते हैं लेकिन जिसके पास सौ विगा दू सौ विगा खेत है उसको एक किसान नहीं मानते हैं ये चाहते हैं किसान जो है केवल लेवर लोग जो काम करते हैं केवल वो किसान हो गए ऐसा नहीं है किसान पूरी तरह तरास्त है और पूरे लिखे लिखते रहेंगे मुकमंत्री के खिलाप नहीं लिखे वो एजंडा बनाया है कि यह पर काम होना चाहिए और पुना कांग्रेस की सरकार ही बनेगी वहाँ पर मैं यह बता रहा हूं का प्याज़ को आप दोलों का पावाव दर्वाव विसार चर्चा पर शामिल होने के लिए किसके सरकार बनेगी यह तो जंदा निर्धारित कर लेगे लेकिन अभी तेरा सुत्री एजंडा जो है नव्योत सिंग सिद्धू ने सामने रखा है देखने वारी बाती होगी कि क्या इन पे इतनी जल्दी काम हो पाएगा